और चलिए बढ़ते हैं आगे और बात कर लेते हैं चक्रवाती तूफान बिपरजॉय की। दरअसल इस पर आज अहम बैठक हुई। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ये बैठक की। बैठक में तूफान बिपरजॉय पर चर्चा हुई है और तूफान बिपरजॉय को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है और साथ ही साथ अलर्ट रहने के निर्देश भी दिए गए हैं। और इस बैठक में गृह मंत्री अमित शाह समेत तमाम नेता मौजूद रहे। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने यह अहम बैठक की है और बैठक में तूफान बिपरजॉय पर चर्चा हुई है कि आखिर इससे होने वाले नुकसान से कैसे निपटा जाएगा या फिर हमारी आगे की तैयारियां क्या है। लिहाजा तूफान बिपरजॉय को लेकर अलर्ट रहने के निर्देश भी सरकार की तरफ से दिए गए हैं। और इस बैठक में गृह मंत्री अमित शाह समेत तमाम नेता जो थे वो मौजूद थे। आगे की रणनीति पर विचार विमर्श किया गया है। चक्रवाती तूफान पर ये अहम बैठक आज हुई है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ये बैठक की है, उनकी अध्यक्षता में ये बैठक हुई है। लेकिन इस बैठक में आपको बता दें कि काफी अहम मुद्दों पर चर्चा की गई है। आगे कैसे निपटा जाएगा अगर भयंकर तबाही ये तूफान लेकर आता है, क्योंकि कई जगह पर इस तूफान की वजह से काफी नुकसान की आशंका जो है वो जताई जा रही है। काफी नुकसान ये अपने पीछे छोड़ करके भी आया है और ऐसे में अगर ये कुछ तटों को हिंदुस्तान के छूता है तो फिर उसके बाद हम कैसे इससे निपट पाएंगे या फिर जो नुकसान हुआ है उसकी भरपाई कैसे कर पाएंगे और किस तरीके से हम अलर्ट रह सकते हैं, इन्हीं तमाम बातों को लेकर के आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बैठक की है। और एक और अहम खबर आपको बता दें कि चक्रवात बिपरजॉय का लगातार खतरा जो है वो बना हुआ है। पंद्रह जून को Gujarat पहुंच सकता है ये तूफान। अहम खबर, बड़ी खबर, एन डी आर एफ और एस डी आर एफ को तैनात किया गया है। एक सौ पचास किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चल आने की संभावना जताई जा रही है और देश के कई राज्य ऐसे हैं जहां पर इस दौरान भारी बारिश हो सकती है। तो दक्षिण पश्चिम मानसून केरल और तमिलनाडु के बाद अब पश्चिम बंगाल में यह दस्तक दे चुका है, जिसकी वजह से राज्य के कई जिलों में बारिश होने की संभावना है। हालांकि मानसून का प्रभाव बंगाल के उत्तरी हिस्से तक सीमित रहेगा। राज्य के अन्य हिस्सों को मानसून के लिए अभी इंतजार करना पड़ सकता है। आपको बता दें कि देश के तटीय इलाके में बिपरजॉय चक्रवात का खतरा नजर आ रहा है। मौसम विभाग के अनुसार Maharashtra और Gujarat तट पर तेज हवाएं चल सकती है। Gujarat और Maharashtra तट पर समुद्र में ऊंची ऊंची लहरें उठ सकती हैं। तो इन राज्यों में बारिश होगी जिसमें कर्नाटक जो राज्य है वो शामिल है, तमिलनाडु राज्य शामिल है, कोंकण और गोवा, सिक्किम में भी बारिश हो सकती है। उप हिमालय, पश्चिम बंगाल, लक्षद्वीप और उत्तर पूर्व बिहार में भी बारिश की आशंका जताई जा रही है। इसके अलावा हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, पंजाब, हरियाणा में भी बारिश की संभावना है। उत्तरी पश्चिम उत्तर प्रदेश में भी भारी बारिश संभव है। तो कर्नाटक, केरल और अंडमान और निकोबार भी इससे अछूते नहीं रहेंगे। एन डी आर एफ, एस डी आर एफ की टीम को तैनात कर दिया गया है। तो कौन कौन से वो राज्य हैं जिनमें बारिश हो सकती है वो आपको ग्राफिक्स के जरिए हम समझा रहे हैं।
और इधर Gujarat के गृह मंत्री हर्ष संघवी ने बैठक की है। चक्रवाती तूफान बिपरजॉय को लेकर यह बैठक हुई है और द्वारका में डी एम और बी जे पी नेताओं के साथ बैठक हुई है। तो चक्रवाती तूफान बिपरजॉय को लेकर Gujarat के गृह मंत्री हर्ष संघवी ने द्वारका में जिला अधिकारी और बी जे पी नेताओं के साथ बैठक की। बता दें कि भारत मौसम विज्ञान विभाग ने चक्रवाती तूफान बिपरजॉय को लेकर चेतावनी जारी की है। भारत मौसम विज्ञान विभाग का कहना है कि जल्द ही बिपरजॉय गंभीर चक्रवाती तूफान में बदल सकता है और वहीं पंद्रह जून के आसपास ये उत्तर की तरफ बढ़ता हुआ दिखाई देगा। फिलहाल इसकी स्थिति Gujarat के पोरबंदर से करीब पाँच सौ किलोमीटर दूर दक्षिण और दक्षिण पश्चिम अरब सागर में है। इस खबर पर ज्यादा बातचीत के लिए सीधा रुख करेंगे हमारे सहयोगी पीयूष शुक्ला का। पीयूष, अहम बैठक की जा रही है बिपरजॉय तूफान को लेकर। फिलहाल बैठक में क्या जरूरी दिशा निर्देश जो है वो दिए गए हैं? PM Modi की अध्यक्षता में बैठक हुई थी आज।
देखिए, आज एक बजे PM Modi की अध्यक्षता में बैठक हुई थी। वहीं Gujarat में लगातार जो Gujarat के गृह राज्य मंत्री हर्ष संघवी, वो बैठकों का दौर उनका चल रहा है। एन डी आर एफ, S D R F, जिला प्रशासन और स्थानीय जो नेता हैं उनके साथ उन्होंने बैठक की है। उसके अलावा Gujarat के तटीय क्षेत्र जो है वहां पर आठ मंत्रियों को वहां पर डिप्यूट किया गया है। उसके अलावा केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर मनसुख भाई मांडविया इस वक्त Gujarat में मौजूद हैं और कक्ष में उन्हें भी प्रधानमंत्री कार्यालय से निर्देशित किया गया है और वो इस वक्त कक्ष में मौजूद हैं। तो कुल मिलाकर अगर मैं कहूं तो कहीं ना कहीं पीएमओ और उसके अलावा जो राज्य सरकार की आपदा प्रबंधन इकाई है, गृह मंत्रालय है, वो लगातार इस पूरे तूफान, इस चक्रवात cyclone को लेकर मॉनिटरिंग कर रहा है और जान माल का खतरा कम हो, जान माल का नुकसान कम हो, इसको लेकर ध्यान दिया जा रहा है। और ऐसे में साफ है वहां पर जिला प्रशासन, एन डी आर एफ, S D R F की पूर्ण तैनाती कर दी गई है।
मौसम विभाग की अगर हम बात करें तो उसने क्या अंदेशा जताया है, क्या संभावना है, जहां जहां बारिश की संभावना जताई जा रही है, क्या हालात वहां पर बिगड़ सकते हैं?
देखिए, भारी बारिश होने की संभावना है और उसके अलावा तेज हवाएं जो हैं वो चलेंगी और ऐसे में तट, जो तटवर्तीय क्षेत्र हैं Gujarat के, वहां पर कुछ नुकसान हो सकता है। उस बाबत मौसम वैज्ञानिकों ने संभावनाएं व्यक्त की हैं। लेकिन जब ये तूफान टकराएगा, अभी जो वर्तमान स्थिति है वो पाँच सौ किलोमीटर दूर की स्थिति है और ऐसे में एक से दो दिन का वक्त होगा जब ये तूफान Gujarat के करीब पहुंच जाएगा, तो उस वक्त की स्थिति क्या होगी ये वहां पर मौजूद स्थितियां उसी वक्त बताना संभव हो पाएगा। निदा।
हाँ, पीयूष, जो निचले इलाके हैं, जो खासतौर पर जहां पर समंदर है या वो है जहां पर बाढ़ का खतरा ज्यादा मंडराता है, ऐसे में क्या निचले इलाके के लोगों को जो है शिफ्टिंग का काम भी किया जा रहा है, उनको कहीं ऊंचे इलाके में ले जाकर के शिफ्ट करने का काम भी सरकार की तरफ से किया जा रहा है?
देखिए, Gujarat में तटवर्ती इलाकों में जो मछुआरे हैं जो आ, उनको फिलहाल समुद्र में जाने से मना कर दिया गया है कि वो समुद्र में ना जाएं।
हम्म हम्म
उसके अलावा वहां पर तटवर्ती क्षेत्र में रहने वाले जो निवासी हैं उन्हें वहां से हटाया गया है, उन्हें वहां से हटाकर उचित स्थान पर, सुरक्षित स्थान पर कर दिया गया है ताकि कहीं भी जान माल का नुकसान जो है वो इस cyclone में ना हो।
हम्म
और यही वजह है कि लगातार तकनीकी स्तर से भी इसकी मॉनिटरिंग की जा रही है।
हम्म हम्म बिल्कुल। चलिए ठीक है पीयूष, आप जो है नजर बनाए रखिएगा, आपसे लगातार अपडेट हम लेते रहेंगे। फिलहाल अलर्ट जो है वो जारी किया गया है। वहीं चलिए अब हम आपको तीन तस्वीरों के जरिए दिखाएंगे कि आखिर कहां कहां नुकसान की आशंका ज्यादा दिखाई दे रही है। तो पहली तस्वीर जो आपकी टीवी स्क्रीन पर है वो केरल की है। केरल के तिरुवनंतपुरम में आप देखिए कि शांगुमुगम के तटीय क्षेत्र में समुद्र में ऊंची ऊंची लहरें उठ रही हैं। और वहीं दूसरी तस्वीर जो है Gujarat के नवसारी की है। आज तेज हवाएं और समुद्र में ऊंची लहरें उठ रही हैं। और वहीं तीसरी तस्वीर पर अगर आप नजर डालेंगे तो वो है Maharashtra के मुंबई के गेटवे ऑफ इंडिया की, जहां पर तेज हवाएं और समुद्र में ऊंची लहरें उठ रही हैं। तो इन तस्वीरों को आप देखिए, ये तस्वीरें बता रही हैं कि आखिर ये तूफान जो है वो किस कदर भयंकर है, क्योंकि आप अगर तस्वीरें देखेंगे, ऊंची लहरों को देखेंगे तो वाकई में जब इस तरीके की तस्वीर कहीं से सामने आती है तो डर होता है, और खासतौर पर तब जब हमें पता भी ना हो कि कितनी तबाही मचा करके ये तूफान बिपरजॉय जो है वो जाएगा। चक्रवाती तूफान बिपरजॉय का अलर्ट जारी किया गया है। तस्वीरें आप देखिए, केरल की तस्वीर आप देख लीजिए, Gujarat के नवसारी की आप तस्वीरें देख लीजिए, Maharashtra के मुंबई की तस्वीरें आप देख लीजिए, किस तरीके से ऊंची ऊंची लहरें अभी भी वहां पर उठ रही हैं। और इसके अलावा अभी भी ये खतरा जो है वो लगातार मंडरा रहा है। कई राज्य ऐसे हैं जहां पर भारी बारिश की संभावना इस तूफान के कारण जताई जा रही है। फिलहाल तटीय इलाकों पर एन डी आर एफ, S D R F की टीम को तैनात कर दिया गया है और खासतौर पर जो समुद्री इलाके हैं वहां पर जो मछुआरे हैं उनको जाने से मना कर दिया गया है। लोगों से भी अपील की जा रही है कि अगर आप आसपास कहीं रहते हैं या निचले इलाकों में आप हैं तो सुरक्षित जगह पर खुद को महफूज कर लीजिए। तो फिलहाल चक्रवाती तूफान बिपरजॉय का अलर्ट जारी किया गया है।